हेलो फैंड्स वेलकम बैक इन्गे माई यूटूब चैनल हैकर गयान आज हम आपको इंस्टॉल करके दिखाएंगे कैसे अपने विंडोश टेंड पर इंस्टॉल करते हैं तो आप मेरे चैनल पर जाके वीडियो को देख सकते हैं और बहुत सारे वीडियो में मैंने बताया व आपने Windows 10 पे इंस्टाल करते हैं तो इसके लिए सबसे पहले हमको जाना होगा New पे यहाँ पर आप देख सकते हैं यह New का Option है इस पर आपको सिंप्ली क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर डालना है नाम कौन सा आप इंस्टाल कर रहे हैं Linux का तो मैं Linux का 64 बीट का करूंगा तो आप यहाँ पर डाल देता है Ubuntu ठीक है मैं Ubuntu डाला आप देख सकते हैं टाइप में Automatic Linux हो गया यह पहले Windows था वर्जन में Ubuntu 64 Automatic आ गया आप यहाँ से चेंजिंग मी कर सकते हैं तो हम चेंजिंग नहीं करेंगे अब हम आगे बढ़ते हैं next पर क्लिक कर होना है रैम का साइज बोल रहा है एक जीबी तो एक जीबी काफी होता है वैसे लेकिन हम कुछ इसको बढ़ा देंगे क्योंकि मेरे सिस्टम में रैम बहुत जादा है बाइडिफोल्ट हर चीज को रहने देना है create virtual hard disk by default ही रहेगा बस आपको create पर क्लिक करना है VDI virtual box disk image यह भी by default जैसे वैसे रहना है next पर क्लिक कर देना है यह कह रहा है dynamic allocate मतब कि वो physical hard disk होगा या फिर इसका जो size क्या होगा तो मैं करूंगा dynamic अगर मेरा system अगर 2GB ले रहा तो hard disk का size 2GB रहेगा अगर 10GB ले रहा तो hard disk का size 10GB होगा ऐसा नहीं है कि 10GB यह storage को fix कर लेगा अपने under में तो इससे था benefit होता है इसलिए dynamic allocate पर रहने देना है by default और next कर देना है अब यहाँ पर hard disk का size 10GB काफी है create पर click करना अब आप देख सकते हैं यहाँ पर यह create हो गया है ठीक है तो अब create जो हो गया है तो आपको यहाँ पर कुछ settings करना होगा तो settings करने के लिए आप यहाँ पर simply right click भी कर सकते हैं और आपको एक option यहाँ पर भी settings का मिलता है तो advanced पर click कर देना है advanced पर click किजिएगा यह दो option आपको disabled है तो इसको आपको enable कर देना है ब्रीड नेशन करके option होगा दोनों में एक ही कर देना है ठीक है अब simply आपको यहाँ पर storage में आना है storage में आने के बाद आपको एक click MPT पर करना है MPT पर करने के बाद आपको यहाँ पर circle सा box दिखेगा इस पर आपको click करना है इसमें आना है choose disk file पर आना है choose disk file पर आने के बाद आपको अपने location में देख लेना कहां पर आपको download किये हुए है Ubuntu को तो मैं download किया हूँ 200 GB इसमें और एक option होगा operating software इसमें मेरा Ubuntu यह वाला रहा 64 bit यह Ubuntu है इसको मैं आपको size देखा दूँ 2.8 GB का है Ubuntu ठीक है simply open पर click कर देना है और यहां आपको ok पर click कर देना है अब आप देख सकते हैं साड़ा चीज मेरे लिए ready हो गया है अब हमको कुछ भी नहीं करना है simply यहां पर start पर click कर देना है start पर click करते के साथ आप देखेंगे यह run होना शुरू हो जाएगा मेरा system थोड़ा slow इसलिए चल रहा है क्योंकि मैं इसमें अभी screen recorder on किया हूँ इसी वैसे system थोड़ा slow है वैसे आपका system बढ़िया चलेगा यहां पर भी आपको कुछ नहीं करना है सिर्फ start पर यहां कर दिए अब छोड़ देना है अब आप देखेंगे virtual box on हुआ अब यहां पर आपको बोलेगा ubuntu का safe mode पर आना है और enter कर देना है पीछे से virtual box को आप हटा भी सकते हैं उसका कोई जरुरत नहीं है अगर यह आपका ubuntu running स्टार्ट हो गया है तो उससे बेसिकली आपका राम कुछ फ्री हो जाता है तो अब देख सकते हैं यहां पर ubuntu का logo आ गया है सारा चीज हो गया मतलब यह अभी आपका live boot हुआ है इंस्टाल नहीं हो रारू fight. तो फ्रेंट आपस लगते इस यह option आ गया है ubuntu इंस्टाल करने का तो इसमें आपको तीन option मिल रहा है एक आपको लेंगवेच का option मिल रहा एक मिल आपको try ubuntu का और दुसरा option मिल रहा है sangat install Ubuntu का तो मैं जैसे आपको Thumbnail में दिखाया कि Install Ubuntu तो मैं Install Ubuntu पे क्लिक कर रहा हूं अग्र आपको Try करना है तो Try Ubuntu पे भी क्लिक कर सकते हैं और उसे पहले आपको presence language क्राना है तो language भी चेंज कर सकते तो By default English है अब मैं Install Ubuntu पे क्लिक कर देता हूँ इंस्टाल उबन टूबे क्लिक करते के साथ आपको कीबोर्ड लेयाउट का ओप्शन आ गिया है कीबोर्ड लेयाउट में बाइडिफोल्ट ही रहने देना है कंटिन्यू कर देंगे इसमें आपको टोटल चाड ओप्शन दिखेगा अगर आपका इंटरनेट से जुड़ा रहेगा तो अभी मेरे को तीन ओप्शन दिख रहा सबसे पहला ओप्शन है नौर्मल इंस्टॉलेशन सेकंड आप्शन है मिनीमल इस्टॉलेशन मिनीमल में आपका जो होता है सबसे कम चीज आता है और एक होता install third party software जो आपके support के लिए होता तो मैं आपको demo के लिए कर रहा हूं इसलिए मैं minimal installation पर जा रहा हूं ज्यादा का difference किसी में नहीं है सारस step सेम होगा चलिए हम continue करते हैं friends आप देख सकते हैं next step में है installation type का तो इसमें आपको basically partition के बारे में यहाँ पर बात कर रहा है तो यहाँ पर एक option होता है something else ठीक है last option और पहला option होता it is disk and install Ubuntu अगर आप virtual box में install कर रहे हैं जैसा मैं आपको शुरू से बताया तो आपको first में ही रहने देना by default अगर आप direct install कर रहे हैं disk में virtual box कर यूज नहीं कर रहे हैं तब आपको second में आखे partition करना है तो मैं यहाँ पर direct जो by default है install now पर click कर देता हूँ it is disk इससे आपको कोई दिक्कत नहीं होगा जो disk हमने 10GB का बनाया था virtual उसमें ही install होगा तो आप देख सकते हैं option यह confirmation कर रहा हमसे तो continue पर click कर देना है अब देखिए आप से यह पूछेगा आपका location तो simply हम इंडिया कॉलकता कर दिए बस आपको click कर देना है इस पर हो जाएगा आपको इसमें अपना नाम डालना है और यहाँ पर आपको password डालना है इसमें भी आपको password same डालना है और यहाँ पर आप login automatic भी कर सकते हैं मैं भी login automatic कर देता हूँ इसमें password भूलने का chance कम होता continue पर click कर देना है अब देख सकते हैं, इस इंस्टॉलेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो गया है, मैं वीडियो को फ्राइज किप कर रहा हूँ फ्रेंट्स, तो मैक्सिमम इसका प्रोसेस हो गया है, अब कंफ्रीगरिंग हो रहा है हाटवेर तो अब ज़्यादा टाइम नहीं लेगा तो friends देख सकते हैं installation complete हो गया है और या installation complete का dialogue box आगी है installation is complete you need to restart your computer in order to use your new installation simply इस पर restart नौप पर click कर देना है अब देख सकते हैं system restart हो रहा है उबन्टू रिस्टार्ट होगा यह आपको लिखेगा प्लीज रिमुव दा इंस्टॉलेशन मीडिया देन प्रेस इंतर तो आपको सिंपली बस इंतर कर देना है यह स्टार्ट हो जाएगा उबन्टू का लोगो आ गिया है अब बूट हो रहा है तो यहां पर आपको simply skip कर देना है वो आप पर depend करता है आप login भी कर सकते हैं तो मैं skip कर दूँगा और यहां पर next करना है मैं इसले चल रहा है कि मैं अभी recording on क्या हूं screen recorder जो काफी ज्यादा RAM यूज करता है simply यहां पर भी next कर देना है location का permission मुझे नहीं देना है अब आप देख सकते हैं यहां पर done का option आ गया है you are ready to go simply done पर click कर देना है अब आप देख सकते हैं मेरे system पर आ गया है इसमें हम जाके display का resolution भी change कर सकते हैं resolution की कुछ change करने के लिए यहां पर simply हम कर देते हैं आपको यह थोड़ा कुछ बेतर है keep change काफी बढ़ियां चल रहा है अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज इसको like कीजिए मेरे channel को subscribe कीजिए ताके आने वाली time में मैं और भी अच्छे अच्छे वीडियो बना सकूं thanks for watching झाल